हेलो एवरीवन, देखिए इस वीडियो में हम देखेंगे सेग्रीगेटिंग population क्या हुआ और इसका सारा प्रोसीजर हम देखेंगे कि ये कहाँ कहाँ पर यूज़ होता है और इसका पूरा प्रोसेस हम इसमें समझेंगे। देखिए यहाँ पर हमारे सिलेबस में भी है हैंडलिंग ऑफ सेग्रीगेटिंग population, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसमें सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि सेग्रीगेटिंग जनरेशन क्या हुआ। <clears throat> देखिए सेग्रीगेशन, सेग्रीगेटिंग का मतलब हुआ सेपरेशन होना। सेपरेशन किसमें होता है? हेटेरोजाइगस कंडीशन में जब होता है सेल, उसमें सेग्रीगेशन होता है। तो देखिए मेंडल के अकॉर्डिंग होमोजाइगस में सेग्रीगेशन नहीं होता है, सिर्फ हेटेरोजाइगस में सेग्रीगेशन होता है। और हेटेरोजाइगस कंडीशन कब बनती है हमारे पास? जब दो डिफरेंट जेनेटिकली डिफरेंट पेरेंट्स जो होंगे वो आपस में जब क्रॉस करेंगे, उससे फिर आगे बनता है जो हमारे पास ऑर्गेनिज्म बनेगा वो हेटेरोजाइगस होगा और उसमें और उस प्रोसेस को हम कहते हैं हाइब्रिडाइजेशन। तो हम ये कह सकते हैं कि हाइब्रिडाइजेशन से जो अलग जो डिफरेंट जेनेटिक स्ट्रक्चर वाले प्लांट्स जब आपस में क्रॉस करते हैं तो 50% जीनोटाइप जो होता है वो मेल से आता है और 50% जीनोटाइप, जीनोटाइप जो होता है वो फीमेल से आता है। देखिए अब <clears throat> जो सेग्रीगेटिंग population, सेग्रीगेटिंग Generations को इम्प्रूव करने का जो मेथड होता है ना, उस वो तीन मेथड होते हैं। एक होता है बल्क मेथड, एक होता है बैक क्रॉस मेथड, एक होता है Pedigree मेथड। इस वीडियो में हम देखेंगे Pedigree मेथड को, क्योंकि सबसे पहले यही इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही मेथड होता है Pedigree मेथड। अब देखिए यहाँ ए और बी क्या है, ये अलग-अलग पेरेंट्स हैं। जब ये आपस में क्रॉस करेंगे तो जब एफ वन जनरेशन हमारे पास बनेगी और जब हम एफ वन की सेल्फिंग करेंगे तो जो ये एफ वन के बाद आने वाली जो जनरेशन होगी उनको हम, उनको हम कहते हैं सेग्रीगेटिंग Generations. देखिए तब तक आई, आएँगी ये जब तक ना <clears throat> जब तक ना होमोजाइगोसिटी आ जाए तब तक ये सेग्रीगेटिंग, सेग्रीगेटिंग Generations आती रहेंगी और फिर उसके बाद जीन का सेपरेशन जो है वो बंद हो जाएगा। इसका मतलब है होमोजाइगोसिटी नी-, नीचे जाने तक, नीचे जाने के वक्त इंक्रीज होगी और हेटेरोजाइगोसिटी डिक्रीज होगी। तो हम क्या कह सकते हैं, सेग्रीगेटिंग Generations को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं? सेग्रीगेटिंग Generations वो जनरेशन्स होती हैं जहाँ पे जीन का सेपरेशन होता है और इनको हम कहते हैं सेग्रीगेटिंग जनरेशन, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पर जब एफ वन हमारे पास बनेगा ना, जब ए और बी को क्रॉस करेंगे, जब इसकी सेल्फिंग करेंगे तो genetic improvement of self pollinated crops Pedigree method से, ठीक है। अब इसको Pedigree मेथड क्यों कहते हैं? Ped-, Pedigree मेथड हम इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें हम हर एक जो जनरेशन हमारे पास आती है उसका हम सारा रिकॉर्ड रखते हैं कि Pedigree एक चार्ट हमारे पास सारा होता है, उसका हम इसका रिकॉर्ड रखते हैं, इसलिए हम इसको Pedigree मेथड कहते हैं।
देखिए मान लीजिए यहाँ पर मेरे पास दो डिफरेंट वैरायटीज़ की वीट हैं, ठीक है। जो ये मेरे पास डिफरेंट वैरायटीज़ की वीट होंगे, जब मैं इसको क्रॉस करूँगा हाइब्रिडाइजेशन से, तब जो एफ वन जनरेशन मेरे पास बनेगी पहले साल में, इसको मैं, इसको जब मैं दूसरे साल में जब इसको ग्रो करूँगा फील्ड में, तो जो मैं स्पेस प्लांटिंग, स्पेस्ड प्लांटिंग करूँगा, क्योंकि उसको आप हर एक प्लांट को न्यूट्रिशन जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो। और मुझे यहाँ पर 2000 से लेकर 10,000 सीड्स जो होंगे वो चाहिए होंगे। किस ईयर में? सेकेंड ईयर में। तो जो मैं इनको जब हार्वेस्ट करूँगा, हार्वेस्टिंग का जब टाइम आएगा मेरे पास, तो मैं इनको बल्क में हार्वेस्ट करूँगा, मैं सिलेक्शन नहीं करूँगा, मतलब कि इनको मैं उनकी सीड्स को मैं बल्क में हार्वेस्ट करूँगा। फिर जब मैं उस जो मेरे पास एफ टू जनरेशन जो होंगी उसको जब मैं ग्रो करूँगा थर्ड ईयर में, तो मेरे पास 2000 से लेकर 10,000 प्लांट्स जो होंगे वो चाहिए होंगे और उनको मैं ग्रो करूँगा स्पेस डालकर। और देखो <clears throat> तीसरे साल में मैं क्या करूँगा, तीसरे साल में मैं सौ से लेकर पाँच सौ सुपीरियर प्लांट्स जो होंगे, जो मेरे डिज़ायर्ड कैरेक्टर, जो जो आप ऊपर देख रहे हैं ना, दो हज़ार से दस हज़ार प्लांट ऊपर मैंने बोला, फिर नीचे मैंने और बोला दो हज़ार से दस, ये मैं डिज़ायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर जब मैं उन प्लांट्स को सिलेक्ट करूँगा, मैं वो चीज़ कह रहा हूँ यहाँ पर सौ से लेकर पाँच सौ सुपीरियर प्लांट्स उनको सिलेक्ट करूँगा और हार्वेस्ट करूँगा सेपरेटली। फिर एफ थ्री को मैं जब फोर्थ ईयर में ग्रो करूँगा तो उसमें मैं क्या करूँगा, जो मैं सौ से लेकर पाँच सौ सुपीरियर प्लांट्स लिए ना मैंने, इनसे मैं सौ सुपीरियर रोज़ को उनको सिलेक्ट करूँगा, सौ सुपीरियर रोज़ ग्रो करूँगा और हर एक रो में, हर एक रो में मैं इंडिपेंडेंट प्लांट सिलेक्शन करूँगा मैं, ठीक है। देखिए हर एक जब रो में मैं इंडिपेंडेंट प्लांट सिलेक्शन करूँगा तो ठीक है ना, समझ आ रही है बात। और फिफ्थ ईयर में मैं क्या करूँगा, पचास सुपीरियर रोज़ को सिलेक्ट करूँगा, फिर और इंडिविजुअल प्लांट्स को मैं सिलेक्ट करूँगा वहाँ से। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन तीन, हर एक मतलब एक प्लांट को मैंने तीन तीन रोज़ में ग्रो किया। जो यहाँ पर मैंने पचास, जहाँ पर मैंने पचास सुपीरियर रोज़ को सिलेक्ट किया था ना, तो, तो कितनी, कितनी रोज़ बनेंगी मेरे पास यहाँ पर पचास, तीन तीन की ग्रुप की। तो फिर और मैं जब छठे साल में मैं क्या करूँगा, तीन रोज़ को ग्रो करूँगा, फिर आगे, ठीक है। ऐसे ऐसे मैं जब सेवन्थ ईयर में मैं जब पहुँचूँगा तब मैं क्या करूँगा, तब मैं अगर यहाँ पर भी सेग्रीगेशन हो रहा होगा, अगर सेवन्थ ईयर में भी सेग्रीगेशन हो रहा होगा, तब मैं इसको रिजेक्ट कर दूँगा उस, उस रो को, ठीक है, जो रो, जिस रो में सेग्रीगेटिंग हो रहा होगा। तो देखिए क्योंकि एट्थ ईयर में मुझे इसको प्रिलिमिनरी ट्रायल में लेना पड़ेगा। हमने पिछले वाली वीडियो में देखा था, किस वाली वीडियो में, जिसमें मैंने, जिसमें वो हमने बताया था वो कौन सा कौन सा टॉपिक हमने पिछले वाले में पढ़ा था, जो प्योर लाइन सिलेक्शन की वीडियो में हमने वो अच्छी तरह देखा था, जिसमें हम उसको चेक के साथ ग्रो करते हैं और फिर सिलेक्शन करते हैं। तो उसके बाद हम सी वी टी कराते हैं, कोऑर्डिनेटेड वेराइटल ट्रायल। इसमें हम जो पूरे ये अलग अलग जोनल लेवल पर इसको हम अच्छी तरह चेक करते हैं ऑल ओवर इंडिया में। फिर हम इसको बारहवें साल में, ट्वेल्थ ईयर में क्या करते हैं, हम इसकी मल्टीप्लिकेशन करते हैं इसकी सीड्स की और फार्मर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं ब्रीडर सीड। Thank you.